Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कोई वीदा पीपल से संबंधित किसी को डाउट हो, कुछ पूछना हो, किसी को कोई समण संघ से संबंधित कोई, ये सात महीने से मीटिंग लगातार चल रही है, इसमें हजारों लोग जुड़ रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, इसकी मीटिंग चल रही है, क्योंकि इसकी मीटिंग लगातार चल रही है। उन्नीस तारीख को इसकी मीटिंग यवतमाल महाराष्ट्र में है, इक्कीस तारीख को इसकी मीटिंग गुड़गांव में है, फिर अट्ठाईस तारीख को दिल्ली में पिकनिक में है, फिर पाँच दिसंबर को अमरोहा के अंदर एक मीटिंग है, छब्बीस को छब्बीस तारीख को इसकी बहुत बड़ी मीटिंग लखनऊ में है जो डॉक्टर्स की है। इसके बाद पंजाब में मीटिंग है और मीटिंगें इसकी चल रही हैं। तो ये क्या हम कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, इसके बारे में अगर किसी भी व्यक्ति के बारे में किसी कोई भी साथी हमारा है जिसको जो कोई भी डाउट है, कुछ पूछना है, कैसे जुड़े कैसे ना जुड़े, तो वो अपना प्रश्न पूछ सकता है। अभी भी पूछ सकता है, बाद में भी पूछ सकता है, चैट में डाल के पूछ सकता है। यहाँ हमारे सब साथी फ़ोन नंबर देते हैं, वो फ़ोन नंबर से पूछ सकता है। कोई भी साथी जो जुड़ा है पहली बार, वो ये सोच के ना जाए कि भाई यहाँ इंट्रोडक्शन होता है तो खाली इंट्रोडक्शन हो रहा है, यहाँ क्या बात हो रही है क्या नहीं हो रही है, पहले बार के साथी को पता नहीं चल पाता। इसलिए जो पहली बार साथी जुड़े हैं वो बिल्कुल क्लियर कर लें कि क्या चीज़ है क्या चीज़ नहीं है, कैसे हम कर रहे हैं और कैसे नहीं कर रहे हैं। आज हमारे दो साथी जुड़े हैं, एक बुआ साहेब अहीवाले जुड़े हैं पुणे से, और बुआ साहब अहीवाले बहुत इंपॉर्टेंट साथी हैं क्योंकि पुणे की मीटिंग लगभग फिक्स है, कटके साहब ने फिक्स की हुई है। वो बुआ साहब अपने जो साथी हैं अहिले जी, उनसे मिलके पुणे की मीटिंग जल्दी ही हो जाएगी। और यहाँ एक साथी हमारे बहुत इंपॉर्टेंट जुड़े हैं जो अभी उन्होंने परिचय दिया था, जो महाराष्ट्र से नासिक से जुड़े हुए थे, वो बहुत बढ़िया ग्राफिक्स हैं, वो ग्राफिक्स बनाने के लिए पूरी तरह से काम करने के लिए तैयार हैं। तो कोई और भी नया साथी जुड़ा हो जो अपना परिचय ना कराया हो या कुछ कहना चाहता है तो मेरे बोलने के बाद भी बोल सकते हैं, हाथ उठा सकते हैं या सीधे माइक पे आ सकते हैं या चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। ये मीटिंग रोज चलती है आठ बजे से, और जो लिंक आज है वही लिंक रहता है इसमें रोज। इसका इकतीस दिसंबर तक कोई भी लिंक लिंक नहीं बदला जाएगा। तो जितने भी इसमें लिंक हैं वो इकतीस दिसंबर तक लगातार वही लिंक रहेगा। आपके पास लिंक नया आए ना आए, आप उस लिंक को खोलकर इसको जुड़ सकते हैं। दरअसल हम यहाँ जो काम कर रहे हैं वो कर रहे हैं पूरे भारत में अपने सभी लोगों को जोड़ने का और जुड़ने का। और जुड़ने और जोड़ने की हमें इसलिए जरूरत पड़ गई है क्योंकि बिना जुड़े और बिना जोड़े हम कोई भी सफलता प्राप्त नहीं कर सकते। ये एक प्राकृतिक सिद्धांत है, ये एक नेचुरल प्रोसेस है, ये एक नैसर्गिक एक कुदरत का नियम है कि जो लोग जुड़ते हैं, जो जानवर जुड़ते हैं, जो नदियां जुड़ती हैं, जो जमीन जुड़ती है, जो पेड़ पौधे झाड़ियां जुड़ते हैं, वो सभी बच जाते हैं। जो नदियां नहीं जुड़ती हैं वो अपने गंतव्य तक नहीं पहुंचती, वो झील बन जाती हैं, बंद हो जाती हैं। जो जानवर नहीं जुड़ते वो भटक जाते हैं जंगल में, उनका शिकार हो जाता है, वो मारे जाते हैं। जो जनजातियां, जो जातियां, यानी जो पैदा हुए लोग हैं या पैदा हुए जितने भी पौधे हैं, अगर वो एक साथ नहीं रहेंगे तो उनको मौसम खा जाएगा, या तो गर्मी उनको खा जाएगी, या उनको बारिश खा जाएगी, या उनको जो ठंड है, बर्फ है, वो खा जाएगी। इसलिए प्रकृति में झाड़ियां भी इकट्ठी रहती हैं ताकि वो बची रहे। ये नियम है। ये नियम हमारा बहुत पुराना नियम था। जब हमारे बुजुर्गों ने, बुद्ध से भी पहले जो हमारे बुजुर्ग थे, जो हमारे दादा दादी और परदादा परदादी थे, उन्होंने हमको कहा कि तुमको इकट्ठा रहना है <laughs> और इकट्ठे होने के बाकायदा उन्होंने नियम दिए और बड़े कमाल के नियम दिए। ऐसे नियम दिए कि वो नियम बुद्ध ने भी बताए हमें और वहीं से लेकर हमें बताए कि इकट्ठे होने का क्या फायदा है। दुनिया में एक व्यक्ति आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो ये कहता हो कि मनुष्य के इकट्ठे होने से कोई नुकसान है, और सारे लोग आपको मिलेंगे जो ये बताएंगे कि मनुष्य के इकट्ठे होने से बहुत फायदे हैं। हम जब शुरू में इकट्ठे रहते थे तो उसको कबीले बुला करते थे, और कबीले जब इकट्ठे थे तो उनके बाहर के जो जानवर थे उनसे लड़ने में वो इकट्ठे होकर काम करते थे, इसलिए हम आज तक जिंदा हैं और बचे हुए हैं। जब हम शहरों में, गांव में आए तो गांव में और शहरों में भी हम इकट्ठे रहा करते थे ताकि हम एक साथ हल चला सकें, एक साथ खेत में पैदा कर सकें, एक साथ हम मुसीबत से लड़ सकें, आपस में खाना बांट के खा सकें, एक दूसरे की दुख में और परेशानी में हिस्सा ले सकें और काम को बांट सकें। अब हम चूंकि बहुत बड़े-बड़े शहरों में भी आ गए हैं, गांव भी हमारे बड़े-बड़े हो गए हैं, हमको ज्यादा इकट्ठा रहना चाहिए था, मगर हम ज्यादा बिखर गए, इसलिए हम खत्म होने के कगार पे आ गए। लोग कहते हैं कैसे खत्म हो गए, हम तो तीस करोड़ के करीब तो शेड्यूल cast ही हैं, बाकी जो ओबीसी और एसटी हैं वो सारे मिला के हम एक सौ बीस करोड़ बैठते हैं, समण संघ के सारे लोग। तो हम इसलिए खत्म हो रहे हैं क्योंकि जितने भी लोग हैं भारत में आज के समय, उनकी जो जरूरत के सामान थे वो लगभग खत्म हो चुके हैं। हमारी जो एजुकेशन है, जो पढ़ाई है, वो बहुत महंगी हो गई है। जो बाबा साहब Ambedkar हमें फ्री में पढ़ाने के लिए इस प्रावधान लेके आए थे, वो फ्री में पढ़ाने का प्रावधान खत्म हो चुका है। प्राइवेट हो चुके हैं, सारी सारी इंस्टीट्यूट प्राइवेट हो चुके हैं। जहां से हमको रोजी रोटी मिल, मिलती थी वो सारे के सारे जितने भी ऑफिस हैं, जितने भी दफ्तर हैं, वो सब प्राइवेट हो गए हैं, बिक गए हैं, थोड़े बहुत बचे हैं। उनमें अब रिजर्वेशन है नहीं, क्योंकि रिजर्वेशन खत्म किया जा चुका है। बहुत सारे उसके तरीके हैं। हमारे पास में जमीन जायदाद है नहीं, इंडस्ट्री फैक्ट्री हमारे पास है नहीं, हमारे पास इतनी काबिलियत नहीं है कि हमारे विदेश में बहुत ज़्यादा लोग हों और जो हमको वहाँ बुला सकें। इसलिए रोजी रोटी का संकट है। और जंगल में भी अगर जानवर को खाना ना मिले तो वो भी मारा जाता है। और शहर के अंदर हम जो लोग हैं, अगर हमको काम नहीं मिलेगा तो रोटी नहीं मिलेगी, और रोटी नहीं मिलेगी तो हम अपने बच्चों को क्या खिलाएंगे और क्या खुद खाएंगे।
और क्या बच्चे हमारे काम करेंगे, क्योंकि हमारा पढ़ा लिखा बच्चा भी आज के समय बेरोजगार घूम रहा है, उसको कोई काम देने को तैयार नहीं है और संविधान में ऐसा प्रावधान नहीं है कि बेरोजगार को भत्ता मिलेगा या बे या बेरोजगार को काम की गारंटी है या उसको सरकार काम देगी, ऐसा प्रावधान है नहीं। बाबा साहब ये प्रावधान डालना चाहते थे मगर डाल नहीं पाए क्योंकि संघ नहीं था उनके पास में, वो अकेले व्यक्ति थे। अगर संघ होता तो आपके सारे नियम माने जाते। जैसे दो करोड़ जो सिख हैं उनका एक संघ है, इसलिए उनका आनंद कारज नाम का जो सेपरेट संविधान है उनके सिख का, जो सिखों का धर्म का सिद्धांत है, जो नियम बने हैं, वो उनके पास हो गए और आनंद कारज के नाम से अब उनकी शादियां होती हैं। अब उनका सेपरेट सिस्टम है, अलग सिस्टम है, क्योंकि वो सारे के सारे इकट्ठे हैं और उन्होंने कोई ना एजिटेशन किया, ना ही कोई उन्होंने तबाही मचाई, वो सिर्फ इकट्ठे हैं, संघ में है। सबको पता है कि सारे बुद्ध विहार जुड़े हुए हैं, सारे सारे जितने भी लोग हैं वो सा, सारे के सारे जुड़े हुए हैं। ये सारी दुनिया में जितने बुद्ध विहार जुड़े हुए हैं उनको फायदा होता है, मगर हमारे बुद्ध विहार नहीं जुड़े हुए, इसलिए हमको नुकसान होता है। मगर गुरुद्वारे जुड़े हुए हैं, गुरुद्वारों का फायदा होता है। तो दुनिया के बुद्ध विहार जुड़े हुए हैं तो दुनिया में उनको फायदा होता है। जहां जहां देशों में बुद्ध विहार जुड़े हुए हैं, हमारे बुद्ध विहार नहीं जुड़े तो उनके लोग आपस में नहीं जुड़े, हमारे Ambedkar भवन नहीं जुड़े हुए तो उनके लोग आपस में नहीं जुड़े हुए, हमारे कबीर भवन नहीं जुड़े हुए तो उनके लोग आपस में नहीं जुड़े हुए, हमारे रविदास भवन नहीं जुड़े हुए तो उनके लोग आपस में नहीं जुड़े हुए। तो हम अपने महापुरुषों के जितने घर हैं जब उनको आपस में नहीं जोड़ पाए तो हमारे महापुरुष भी नहीं जुड़े हुए। हम फोटो बेशक लगा लेते हैं कि ये हमारे महापुरुष सब एक साथ हैं, महापुरुष के फोटो तो एक साथ हैं, मगर महापुरुष को मानने वाले लोग अलग-अलग हैं। इसलिए ये बात कहीं फिट नहीं बैठती कि महापुरुष अगर साथ है तो लोग साथ हैं। बेशक महापुरुष के फोटो लगाए ना लगाए, मगर जब अगर लोग साथ आ जाए तो इसका मतलब महापुरुष हमारे सारे साथ आ गए। इस बात को समझते हुए, इस बात को जानते हुए हम लोगों ने, जो साधारण लोग हैं, सभी संगठनों से कहा कि भाई आप महापुरुषों के फोटो लगाते हो मगर आप तो अलग-अलग हो, आप सब बाबा साहब का फोटो लगाते हो मगर बाबा साहब के जन्मदिन पर अलग-अलग कार्यक्रम करते हो। जन्मदिन की तो बात छोड़ो, आप बाबा साहब के मरण दिन पे भी अलग-अलग कार्यक्रम करते हो। ये बात हमने उनको बहुत अच्छी तरह से बताई, मगर उन लोगों ने इकट्ठा होने के लिए मना कर दिया, डायरेक्ट नहीं किया, सीधे तौर पर नहीं किया। उन्होंने घुमा फिरा के हमसे ये कहा कि जी नेता कौन होगा। अब नेता का कौन होगा कौन नहीं होगा इसका ठेका हमने तो लिया नहीं, हम तो साधारण लोग हैं, जो संगठन चलाते हैं वो अपना नेता चुने कि सारे संगठन मिला के कौन नेता बनेगा। और वैसे भी एक नेता की कहीं आवश्यकता है नहीं, क्योंकि एक नेता का प्रावधान हमारे भारत के अंदर नहीं है। हमारे समण संघ में समण संघ का प्रावधान है, व्यक्तिवाद का या व्यक्ति के लीडर का या राजा रानी का नहीं है। ये बात उनको अच्छी तरह से पता है और जानते हैं, मगर फिर भी उनको एक लालच रहता है।
वो लालच क्या है कि जब भी कोई नया संगठन खुलता है तो वो हमको डराता है, वो हमको धमकाता है, वो कहता है देखो संविधान खत्म होने वाला है, देखो आपके अधिकार खत्म होने वाले हैं, देखो नौकरियाँ जा चुकी हैं, देखो अब जो जितने भी बाबा साहब लेके आए थे वो कारवां चला गया है और मैंने संगठन बनाया है, मेरी बात आपको समझ में आई है तो आप मेरे को पैसा दो और मैं आंदोलन करूँगा और मैं ये काम करूँगा और मैं वो काम करूँगा। ऐसे ऐसे उनतीस लाख संगठन बन गए, जिसमें से चार लाख संगठन एक्टिव हैं और सभी संगठन अपने अपने अलग अलग कार्यक्रम लगाते हैं और सभी बाबा साहब का, ज्योतिबा फुले का, पेरियार साहब का, बुद्ध का, इन सब का फ़ोटो लगाते हैं और सभी पेरियार, फूले और साहू और Ambedkar की थ्योरी को पढ़ाते हैं, बुद्ध के बारे में बताते हैं। अलग अलग मठ बन गए धम के अलग अलग लड़कों ने अपने अपने संघ बना लिए, संगठन बना लिए अलग अलग लोगों ने अपने अपने सामाजिक संगठन बना लिए अलग अलग लोगों ने अपने आर्थिक संगठन बना लिए अलग अलग लोगों ने राजनीतिक पार्टी बना ली और ऐसे लाखों बना लिए। उससे क्या हुआ कि जो 6743 जातियों को जोड़ने की बात हो रही थी, उन 6743 जातियों को जोड़ने के लिए उनतीस लाख संगठन बन गए। अब समस्या यह है कि हमको उनतीस लाख हिस्सों में तोड़ दिया, क्योंकि कोई भी संगठन आपस में मिलने को तैयार नहीं है। चार लाख संगठन तो बिल्कुल एक्टिव हैं, तो वो संगठन अलग अलग बिल्कुल जातियों की तरह काम कर रहे हैं, जातियों की तरह व्यवहार कर रहे हैं। जहाँ जैसे जातियाँ हमको तोड़ के रखती हैं, वैसे ही संगठन हमको तोड़ तोड़ के रखती हैं। मगर कमाल की बात तो यह है कि बाबा साहब Ambedkar ने 6743 जातियों को जोड़ा था और उन्होंने एस सी, एस टी और ओबीसी के नाम से इनके तीन बड़े बड़ी पिटारी बनाई थी, तीन बड़े बड़े पीटक बनाए थे, तीन बड़े बड़े बक्से बना के उनको बंद कर दिया। और हमारे होनहार जितने भी नेता हैं जो आजकल हैं, जो जातिवाद को खूब ऊपर से उछल उछल के बताते हैं, झंडा लेके चलते हैं और जाति पर गर्व करते हैं, उन्होंने वो फिर दोबारा से S C, S T, OBC की पिटारी खोल के और जातियाँ बिखेर दी और बाबा साहब का काम खत्म कर दिया। और नाम ये लेते हैं कि बाबा साहब ने कहा है जाति जोड़ो, जाति जोड़ो, और जाति पर गर्व करते हैं और इसको कोई बुरा नहीं मानता, इसको ये नहीं कहते कि भाई जाति की बात नहीं करनी है, बाबा साहब ने S C, S T, OBC की बात की है, S C, S C, OBC की बात करनी है। और बाबा साहब ने कहा था कि आगे जब आओगे तो S C, S T, OBC को आगे जाके इकट्ठा करके एक बनाना है, प्रबुद्ध भारत बनाना है, बहुजन बनाना है, मूल निवासी बनाना है और सबसे आखिर में आपको समण संघ बनाना है। तो समण संघ बनाना है क्योंकि समण संघ में जातियाँ नहीं होती, बुद्ध के समय कोई जाति नहीं थी, बाद तक भी 500 साल पहले तक भी कोई जाति भारत में थी नहीं, संघ होता था हमारा। और संघ के बड़े अच्छे अच्छे नियम हैं। पहला संघ का नियम है कि संघ का सभी आदमी मेंबर होंगे। दूसरा संघ का नियम है कि संघ में कभी पैसा नहीं लिया जाएगा, इसलिए वीदा पीपल भी कोई पैसा किसी से नहीं लेता।
तो तीसरा नियम है कि संघ में सब बराबर होंगे, इसमें कोई व्यक्ति कभी भी नेता नहीं बनेगा और अगर कोई व्यक्ति नेता बनने की कोशिश करेगा तो संघ उसको बाहर निकाल देगा। संघ का चौथा नियम है कि संघ के फैसले संघ ही करेगा और संघ का जो मालिक होगा वो संघ ही होगा। जो भी कोई समस्या आएगी उसको संघ बैठ कर डिसाइड करेगा, सारे लोग डिसाइड करेंगे, उसमें डिसीज़न लेंगे, उसमें निर्णय लेंगे, उसमें कोई फैसला लेंगे, उस फैसले को सबको मानना होगा। ये संघ का नियम है। और संघ का सबसे अच्छा नियम ये है कि संघ में जितने भी लोग हैं S C S T O B C वो जन्म से ही इसके मेंबर हैं। उनको अलग से कोई मेंबरशिप नहीं लेनी, ना ही कोई मेंबर का फार्म भरना है, ना ही कोई उनको भगा सकता है, ना ही कोई उनको हटा सकता है, जब तक कि वो संघ के साथ विश्वासघात ना करें। क्योंकि ये संघ जो बनाया है, ये हमारे महापुरुषों ने बनाया है। कोई कहता हो बुद्ध ने बनाया, बुद्ध ने भी नहीं बनाया। बुद्ध ने भिक्खु संघ बनाया, भिक्खुणी संघ बनाया, मगर समण संघ तो बुद्ध से पहले बना हुआ था। और जब बुद्ध बुद्ध नहीं बने थे, खाली सिद्धार्थ गौतम थे तो उनके पिता और वो सारे सब समण संघ में आते थे और वो समण संघ के मेंबर थे। यहाँ तक कि एक बार समण संघ ने बुद्ध को, यानी सिद्धार्थ गौतम को पनिशमेंट भी दी है, उनको सजा दी है, उनको दंड दिया है। जब कोलियों में और शाक्य लोगों में पानी के लिए रोहिणी नदी पर झगड़ा हुआ, उस झगड़े में पानी बंटवारे में जब बुद्ध ने ये कह दिया कि मैं झगड़े में नहीं जाना चाहता, मैं सेना के साथ काम नहीं करूँगा, मैं युद्ध में नहीं लड़ूँगा, क्योंकि पानी के लिए युद्ध होना तय हुआ था और संघ ने यह निर्णय लिया कि हम युद्ध करेंगे, मगर जो सिद्धार्थ गौतम है उन्होंने कह दिया कि मैं युद्ध नहीं लड़ूँगा, तो उन्होंने संघ के नियम को मानने से मना कर दिया। तो उनको सजा मिली और उस सजा के तहत में उनको पूरा शाक्य संघ यानी कि पूरा पूरा सारा का सारा वहाँ का कपिल वस्तु छोड़ना पड़ा और छोड़ के वो वहाँ से हटे। तो इसलिए संघ में सारे के सारे लोग जैसे भी हैं, छोटे हैं या बड़े हैं, उनको नियम मानने ही होते हैं। इसका एक उदाहरण आपने देखा होगा कि जब हमारे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, चूँकि वो सिख थे और सिख संघ में आते थे, तो वहाँ जब उनको एक सजा मिली तो सजा जूता पालिश करने की मिली, तो उन्होंने गुरुद्वारे में जाके जूते पालिश किए, जबकि वो इतनी बड़ी पोस्ट पर थे। तो संघ के नियम सबके लिए लागू होते हैं और दुनिया में हर व्यक्ति ने कहीं ना कहीं कोई ना कोई संघ से जुड़ा हुआ है और सब लोगों ने संघ बना रखे हैं। भारत में भी संघ है, सिखों ने संघ अलग बना रखा है अपना, जो मुस्लिम लोग हैं उनका संघ अलग है, ईसाइयों का अलग है और बाकी लोगों ने भी संघ के नाम से बना रखा है। बस हमारा संघ नहीं है, हमारा संघ नहीं है, इसलिए हम परेशान हैं, इसलिए हमारी पिटाई होती है, इसलिए हमारे साथ में उत्पीड़न होता है, इसलिए हमारी मूछें काटी जाती हैं, इसलिए हमारे बाल काटे जाते हैं, इसलिए हमें रस्सियों से बाँध के पिटाई होती है, क्योंकि हमारे साथ में संघ नहीं है और जिनके साथ संघ होता है उनकी पिटाई नहीं होती। इसका उदाहरण आप जो मुस्लिम हैं लोग उनसे देख सकते हैं, जो सिख लोग हैं उनका देख सकते हैं, उनकी कहीं कोई पिटाई नहीं होती, कहीं कोई उत्पीड़न नहीं होता। चाहे आप क्रिश्चियन से देख सकते हैं, उनका समाज पूरी दुनिया में फैला हुआ है। कनाडा के अंदर अगर सिख के साथ कुछ होता है तो भारत के सारे सिख खड़े हो जाते हैं। buddhist कंट्रियों में जो buddhist लोग हैं उनका जो संघ है वो बहुत बड़ा संघ है, हम उनसे अटैच हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, बशर्ते हमारे पास एक संघ हो।
इसलिए यहाँ जो काम हो रहा है वो लोगों को जुड़ने का, जोड़ने का हो रहा है। इससे ये फ़ायदा होता है कि जैसे अभी महाराष्ट्र से जुड़े हुए हैं, जो पुणे से जुड़े हुए हैं, जो छत्तीसगढ़ से जुड़े हुए लोग हैं, तो जो लोग यहाँ जुड़े हुए हैं आप उनके यहाँ चले जाइए, वहाँ जाके उनसे मिलिए, कोई काम है आपका वो काम कराएँगे, वो यहाँ आप, आपके यहाँ आते हैं तो उनका कोई काम है उसमें मदद कीजिए। आपस में जब एक दूसरे की मदद होती है तो बहुत सारा पैसा बचता है, बहुत सारा समय बचता है और सुरक्षा रहती है। किसी भी शहर में आप आएँगे जाएँगे, आपको आपके जानकार संगी भाई मिलेंगे, सारे संघ ही मिलेंगे, क्योंकि संघ हमारा है, हमारे ही बाप दादों ने पुरुषों ने बनाया हुआ है। इसलिए हमको सबको बहुत जल्दी इसमें जुड़ना है, क्योंकि जितनी जल्दी हम जुड़ेंगे उतनी जल्दी हम बच जाएँगे, जितनी जल्दी हम जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीत जाएँगे। जैसे ही जुड़ेंगे वैसे ही जीतना शुरू हो जाएँगे। जब जब हम पहले जुड़े हैं तब तब हम जीते हैं, और जब जब हम नहीं जुड़े हैं, बिखर गए हैं, तब तब हम मारे गए हैं। अब हमको बिखरना नहीं है। इसमें सब तरह के लोग आ सकते हैं, क्योंकि संघ कभी राजनीति में नहीं जाता, संघ में कभी भी नेतागिरी नहीं होती, संघ हमेशा संघ रहेगा। इसमें लोग आते रहेंगे जाते रहेंगे, मगर इसके मेंबर हमेशा रहेंगे और इसमें कभी कोई फीस नहीं होती। और वी the people समण संघ ये कहता है कि अगर आपसे कोई पैसा मांगने आता है तो आप उसकी एफ I R कराइए, उसको बंद करा दिए थाने में, क्योंकि वी the people समण संघ पब्लिक से पैसे नहीं ले लेता। और जो और संगठन चला रहे लोग हैं उनको भी मना कर दीजिए कि भाई जब तक आप इकट्ठे नहीं होते तब तक हम पैसा नहीं देंगे, क्योंकि उनको हम पैसे देते रहते हैं और वो इकट्ठे नहीं होते। अगर हम उनका पैसा बंद कर दें तो वो इकट्ठा होना शुरू कर देंगे, क्योंकि उनको लगेगा कि भाई अब लोगों ने पैसा देना बंद कर दिया, हमारा काम नहीं चलता, अब लोग हमको तभी पैसा देंगे जब हम इकट्ठे हो जाएँगे, तो हमको इकट्ठे हो जाना चाहिए। आप यकीन मानिए कि अगर आप आज उन सारे संगठनों को पैसा देना बंद कर देंगे तो वो अगले हफ्ते इकट्ठा हो जाएँगे। आप कहना तो शुरू कीजिए कि आप सब इकट्ठे हो जाइए। बाबा साहब ने कहा है कि पांच परसेंट पैसा देना है, मगर हम देंगे तभी जब इकट्ठे हो गए, अलग अलग संगठनों को पैसे नहीं देंगे। चाहे कोई कुछ भी कहे, चाहे कोई कुछ भी आपको डराए धमकाए, कुछ नहीं देना, क्योंकि आपने पैसा बंद कर दिया तो वो सारे सारे इकट्ठे हो जाएँगे। अगर वो इकट्ठे हो जाएँगे तो हमारी जान बच जाएगी, हमारा काम आसान हो जाएगा, हमारा सारा संविधान बच जाएगा। ठीक ऐसे जैसे दो अप्रैल अट्ठारह को कोई नेता हमारे साथ नहीं था, मगर जैसे ही हम सारे लोग सड़क पर आए, हमारा संविधान में जो S C S T atrocity act था वो बच गया, क्योंकि बाबा साहब ने हमको इकट्ठा होने के लिए कहा है। बाबा साहब ने ये ये नहीं कहा कि इकट्ठा तो होना है मगर लीडर के साथ होना है। बाबा साहब ने कहीं कोई कंडीशन नहीं लिखी। बुद्ध ने भी हमको कहा है कि आपको संघ में रहना है तो संघ का नेता संघ ही होगा, ऐसा बुद्ध ने बताया है। बुद्ध ने अगर एक व्यक्तिवाद हमें दिया होता तो वो दूसरा बुद्ध बना के जाते, तीसरा बुद्ध बना के जाते, या कोई मठ का अधिकारी बना के जाते, या किसी भिक्खु को नेता बना के जाते। उन्होंने किसी को भी गद्दी नहीं दी। उन्होंने कहा कि धम्म ही धम्म का रास्ता होता है, धम्म ही धम्म का नेता होता है, संघ ही संघ का नेतृत्व करेगा, संघ के जो निर्णय होंगे वही मान्य होंगे, और मैं भी संघ से बाहर नहीं हूं। इसलिए जितनी जल्दी हम जुड़ेंगे जीतेंगे। जुड़ना ही होगा अगर जीतना है और बचना है, और अगर नहीं जीतना है, नहीं बचना है और मरना है, तो फिर जुड़ने के बारे में सोचने की कोई आवश्यकता नहीं है। अभी समय है, जब तक संविधान है हम जुड़ सकते हैं, फायदा होगा। और संविधान कहीं अगर लागू नहीं हुआ, खत्म हो गया, तो फिर हम जुड़ भी जाएंगे तो हमें फायदा नहीं होगा, क्योंकि संविधान ही हमें जुड़ने का फायदा देता है और कोई नहीं देता। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranang gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranang gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranang gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु।